नमस्कार मित्रों, आज का ये प्लान 20 बाई 40 फीट के घर के लिए रेडी किया गया है। पूरा Vastu सम्मत होने के कारण आपके लिए ये प्लान काफ़ी उपयोगी साबित होगा। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं, जिस प्लान का निर्माण किया गया है वो पूर्वमुखी घर का है, यानी कि अगर आपका पूर्व दिशा का घर है तो आपके लिए प्लान काफ़ी उपयोगी होगा। सबसे पहले देखिए, पूर्व दिशा आगे की तरफ है, मेन रोड जा रही है जो पूर्व दिशा की तरफ है। 20 फीट आगे से अपने प्लाट की चौड़ाई है, ठीक है। प्लाट के पीछे से जो पीछे हमारे पश्चिम दिशा रहेगी, आगे अगर आपके पूर्व दिशा है तो पीछे आपके पश्चिम दिशा रहेगी, घर या प्लाट कोई भी हो आपका या दुकान हो। पश्चिम दिशा की तरफ भी प्लाट की जो चौड़ाई है वो 20 फीट है, यानी दोनों तरफ चौड़ाई सेम है। दक्षिण दिशा में एक सड़क जा रही है अपने, इधर अपनी 40 फीट लंबाई है और उत्तर दिशा में अदर प्रॉपर्टी है, दूसरों का घर है, इधर अपने 40 फीट लंबाई है। यानी कि कॉर्नर का प्लॉट है पूरब का और दक्षिण कॉर्नर का प्लॉट है। उत्तर और पश्चिम दिशा में दूसरों के मकान है और पूरब और दक्षिण में अपने ओपन एरिया है, ठीक है। अब अपना जो घर रहेगा वो देखिए, दक्षिण दिशा में हम घर का दरवाज़ा नहीं निकालेंगे, घर का जो दरवाज़ा निकालेंगे वो पूर्व दिशा में निकालेंगे, जो काफ़ी शुभ होता है। ऑप्शन जब भी आपके प्लाट के अंदर ऑप्शन हो कि आपके प्लाट के अंदर पूरब दिशा में रोड है या उत्तर दिशा में रोड है, दक्षिण में रोड है या पश्चिम में रोड है, तो आपको सबसे जो मुख्य रूप से शुभ घर बनाना है तो आपको हमेशा उत्तर और पूरब में ही अपने घर का मुख्य दरवाजा रखना है, इस चीज़ का ध्यान रखें। Vastu सम्मत घर बनाने हैं तो सबसे पहले मुख्य जो दरवाजा रहेगा लोहे का वो हम यहाँ पर लगाएंगे। जैसे अंदर आप प्रवेश करेंगे, आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने बरामदा दिया है, बरामदा दिया है आठ बाई नौ फीट दो इंच का बरामदा दिया है बाहर बैठने के लिए। बरामदे का उपयोग आप अपनी बाइक को या स्कूटी वगैरह कुछ खड़ी करने के भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस बरामदे से मुख्य आपके फायदा यह रहेगा कि इस बरामदे के कारण आपका जो ईशान कॉर्नर है वो Vastu सम्मत हो जाएगा, जो आपको सुख समृद्धि देने वाला होगा। फिर पूर्वमुखी घर है, आजकल लोग नीचे का पोर्शन किराए पर देने के लिए भविष्य में योजना रखते हैं या अपने भाई के लिए छोड़ते हैं। छोटी छोटी ज़मीनें होती है, प्लाट होती है, तो उस हिसाब से निर्माण करना होता है, तो सीढ़ियां घर के अंदर देना वो उचित नहीं समझते हैं, इसलिए उनके ऑप्शन के लिए सीढ़ियां बाहर रखी गई है। मगर जब भी आप इस कॉर्नर में सीढ़ी बनाएं पूर्वमुखी घर में, विशेष तौर से इस चीज़ का ध्यान रखें, सीढ़ी चार इंच छोड़कर दीवार से हो और सीढ़ी हल्की रहे। कभी भी ईशान कॉर्नर में सीढ़ी का निर्माण ना करें। जल्दबाजी में अपने घर का निर्माण करके अगर आप ईशान में सीढ़ी का निर्माण कर रहे हैं, लेटरिन बाथरूम का निर्माण कर रहे हैं, तो आप अपने जीवन की समृद्धि को रोक रहे हैं। इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है जब भी आप अपने नए घर का निर्माण करें।
अब आप जैसे अंदर प्रवेश करेंगे, आप देख रहे हैं यहाँ पर आपका घर के अंदर का मुख्य द्वार जिसको हम चौखट बोलते हैं वो लगेगी। अंदर प्रवेश करते ही साढ़े सात बाई नौ फीट दो इंच का ड्राइंग एरिया यानी कि गेस्ट के बैठने के लिए जो स्पेस होता है, सोफे वगैरह जहाँ पर लगते हैं ताकि गेस्ट डायरेक्ट घर के अंदर इंटरफेयर ना करें। कोई भी गेस्ट घर के अंदर हर गेस्ट नहीं जा पाता, इसलिए ड्राइंग रूम होना जरूरी है। तो यहाँ पर आपका ड्राइंग रूम रहेगा। एक खिड़की ड्राइंग रूम की हमने बाहर खोल दी है। उत्तर दिशा में दूसरों के मकान है, कोई खिड़की नहीं रहेगी ड्राइंग रूम की, ना घर के किसी भी हॉल या कमरे की, तो ध्यान रखें इस चीज़ का। फिर आप अंदर प्रवेश करेंगे ड्राइंग रूम से, तो अंदर प्रवेश करने का दरवाजा ये होगा। जैसे अंदर प्रवेश करेंगे आप देख रहे हैं 11 फीट 5 इंच की लंबाई में, 13 फीट 5 इंच की चौड़ाई में घर का हॉल यानी कि ब्रह्मस्थान। ब्रह्मस्थान मतलब वो स्थान जिसमें आपको किसी भी प्रकार का निर्माण नहीं करना है। अगर आपने निर्माण कर लिया तो आपको पेट संबंधी, लीवर किडनी संबंधी प्रॉब्लम दिक्कतें हो सकती है भविष्य में, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। यहाँ पर आपको पूजा स्थान बनाना है, यथास्थान पूजा स्थान का निर्माण करें ताकि अपने पूजा पाठ का आपको भरपूर फायदा मिल सके। घर में पॉजिटिव एनर्जी बनी रहे और घर में सुख शांति जीवन भर आपके कायम रहे। फिर आप इधर प्रवेश करेंगे, आप देख रहे हैं आठ बाई नौ फीट तीन इंच का आपको एक रसोई घर दिया गया है। रसोई घर यहाँ पर ऐसे ही नहीं बनाया गया है, ये अग्नि कॉर्नर होता है। अग्नि कॉर्नर में ही रसोई घर का निर्माण करें, उसी हिसाब से रसोई घर दिया गया है। एक खिड़की हमने आपकी इस साइड में बरामदे की तरफ खोली है रसोई घर की। एक खिड़की आप दक्षिण में अगर खोलना चाहें तो खोल सकते हैं, मगर अगर आपके एक खिड़की यहाँ और एक सीढ़ी के नीचे खिड़की रह रही है तो वो दो खिड़की काफ़ी है, क्योंकि उत्तर और पूरब की खिड़की सबसे शुभ मानी जाती है। उसके बाद आप इधर प्रवेश करेंगे, आप देख रहे हैं छः बाई साढ़े आठ फीट का एक स्टोर रूम दिया गया है। स्टोर रूम पूरा Vastu सम्मत रखा गया है। दक्षिण की दीवार से सटाकर स्टोर रूम रखा गया है। भारी सामान आप यहाँ पर रख सकते हैं। एक खिड़की आप पीछे की तरफ देना चाहें, दक्षिण दिशा की जो सड़क जा रही है उसका उपयोग करने हेतु तो आप कर सकते हैं। अगर आप एक खिड़की को स्टोर रूम में वेंटिलेशन की ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती है तो आप सीधी आंगन में एक खिड़की दे दें उत्तर की तरफ। फिर आप देखिए इधर प्रवेश करते हैं, चार बाई छः फीट का कॉमन लेटरिन बाथरूम है। आज के समय में जगह कम होने के
कारण घर के अंदर ही लेटरिन बाथरूम बनाने का प्रचलन हो रखा है, मगर Vastu का उसमें आपको पूर्णतया ध्यान रखना चाहिए। वेंटिलेशन फैन और वेंटिलेशन विंडो अच्छे से लगाएं ताकि वेंटिलेशन अच्छा रहे।
बाद आप इधर प्रवेश करेंगे, आप देख रहे हैं नर्तज्ञ कॉर्नर के अंदर आपका जो कॉर्नर है दक्षिण का और पश्चिम का कॉर्नर में नर्तज्ञ कॉर्नर में कमरा दिया गया है। नौ फीट तीन इंच बाई दस फीट का कमरा है, क्योंकि प्लाट का टोटल साइज बीस बाई चालीस है, अपने उस हिसाब से कमरे का साइज होगा। प्लाट आपका बड़ा है तो कमरे का साइज आप थोड़ा बड़ा कर सकते हैं, मगर उसी हिसाब से आपको अपना ब्रह्म स्थान और आपको हर चीज़ का साइज को देखना होगा। उसके बाद में देखिए इसकी एक खिड़की हमने दक्षिण की तरफ ओपन की है ताकि वेंटिलेशन हो सके। उसके बाद आप इधर प्रवेश करेंगे, नौ फीट तीन इंच बाई दस फीट का एक सेकंड कमरा दिया गया है।
ये आपका काफ़ी स्पेसफुल कमरा रहेगा उत्तर में और आपके पश्चिम में अदर प्रॉपर्टी होने के कारण, दूसरे लोगों की प्रॉपर्टी होने के कारण किसी प्रकार की कमरे की या घर की कोई भी खिड़की नहीं खुलेगी। कमरे की एक खिड़की हमने डायरेक्ट आंगन की तरफ ओपन की है ताकि वेंटिलेशन आराम से हो सके। आप आराम से कूलर वगैरह भी सेट कर सकते हैं विंडो में। Vastu सम्मत है, बेड के ठीक ऊपर आपकी विंडो रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। पूरा Vastu के अनुरूप आपको प्लान दिया गया है 20 बाई 40 फीट में, बहुत ही शानदार तरीके से। अगर आप जब भी घर, दुकान, फैक्ट्री का निर्माण करें, Vastu का विशेष रूप से ध्यान रखें। अपने अच्छे वास्तुशास्त्री से ही सलाह लेकर अपने घर का अपना नक्शा बनवाइए ताकि भविष्य में आपको परेशानी ना आए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।